प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार। जैसा कि हम UPSC की श्रृंखला में आगे बढ़ रहे हैं तो मैंने कहा था UPSC एक बड़ा टॉपिक है और इसको हम अलग-अलग भागों में देखेंगे। हमने पिछले लेक्चर में जो है इसके क्वेश्चन आंसर्स एमसीक्यूज देखे थे। आज इसके आर्टिकल्स पर हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आर्टिकल्स को लेकर के। देखिए, UPSC एक संवैधानिक संस्था है, आप सभी को पता है, और UPSC जो है वो भाग चौदह में दिया हुआ है, भाग चौदह में दिया हुआ है, यानी services under the centre and states, यानी केंद्र और राज्य के अंतर्गत आने वाली सेवाएँ। इसके अंतर्गत यदि हम और गौर से देखें तो 315 से लेकर के 323 तक जो आर्टिकल्स हैं वो हमको दिखाई देते हैं। तो आज हम इन आर्टिकल्स के बारे में थोड़ी सी एक संक्षेप में चर्चा करते हैं कि भाई 315 से लेकर के 323 आर्टिकल्स के अंदर क्या चीज़ें दिखाई देती हैं। तो <clears throat> 315 में लिखा हुआ है public service commission for union and states, public service commission for union and states. कहने का मतलब क्या है कि संघ के लिए और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग होंगे। तो ये लोक सेवा आयोगों की बात करता है, ठीक है। और ये जो लोक सेवा आयोग होंगे ये संघ के लिए भी होंगे, तो संघ का जो लोक सेवा आयोग होगा उसको हम कहेंगे UPSC, जिसकी हम अभी बात कर रहे हैं यहाँ पे। और जो राज्य का होगा उसको हम क्या कहेंगे, स्टेट पीएससी कहेंगे, ठीक। जैसे UPSC और फिर MP PSC, तो MP PSC एक स्टेट पीएससी है, क्लियर है कि नहीं। तो 315 में ये दिया हुआ है, ठीक। अब 316 की यदि हम बात करें तो आर्टिकल 316 ये बात करता है appointment and term of members की। कहने का मतलब ये है कि अपॉइंटमेंट किसके द्वारा की जाएगी, नियुक्ति किसके द्वारा की जाएगी, तो राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति की जाती है UPSC के चेयरमैन के भी और UPSC के जो सदस्य होते हैं, और सदस्यों की संख्या जो है वो 9 से लेकर के 11 तक होती है। कोई फिक्स्ड ऐसा दिया नहीं हुआ है, लेकिन ये एक अमूमन जो है 9 से 11 सदस्य आपको दिखाई देते हैं UPSC चेयरमैन के अलावा। तो अपॉइंटमेंट राष्ट्रपति करते हैं, प्रेसिडेंट करते हैं, और किसकी सलाह पर करते हैं, तो ये मंत्रिपरिषद की सलाह पर करेंगे। आपको जानकारी है इस बारे में। टेन्योर जो है या टर्म जो है मेंबर का, तो वो कितने समय तक का होता है। देखिए जनरली ये होता है कि पैंसठ वर्ष की आयु या छह वर्ष। कहने का मतलब ऐसा एक एग्जांपल लेकर के चलते हैं कि मान लीजिए किसी की जो नियुक्ति है वो 2014 में हुई है, तो वो 2014 से 2020 तक बना रहेगा, बशर्ते ये 2020 में पैंसठ साल का ना हो रहा हो, ठीक है ना। यानी मान के चलते हैं फॉर एग्जांपल कि उनकी उम्र थी पचपन साल में एक व्यक्ति की नियुक्ति होती है, ठीक है, पचपन साल का है वो 2014 में, और पचपन से लेकर के छः साल यानी इकसठ साल आराम से वो अपनी सेवा क्या कर सकते हैं, दे सकते हैं। लेकिन मान लेते हैं कि कोई साठ वर्ष का व्यक्ति है जो 2014 में साठ वर्ष का है, तो आप देखेंगे 2020 तक आते आते जो उनकी उम्र है वो छियासठ वर्ष हो जाएगी, तो इनको एक साल पहले ही छोड़ना पड़ेगा, यानी 2019 में ही छोड़ना पड़ेगा। भले ही छः साल उनका कंप्लीट नहीं हुआ हो, लेकिन क्योंकि पैंसठ वर्ष वर्ष उनका कंप्लीट हो गया है, सिक्सटी फाइव ईयर्स की जो उनकी एज है वो आपकी कंप्लीट हो गई है, तो यहाँ पे उनको छोड़ना पड़ेगा जो अपना पद है उसको, ठीक है कि नहीं। तो ये टेन्योर के बारे में बात करते हैं। अच्छा, अब नियुक्ति प्रेसिडेंट करता है तो निकालने का अधिकार भी किसको है, प्रेसिडेंट को ही है, ठीक है। तो इसके लिए जो ग्राउंड्स दिए गए हैं वो उन ग्राउंड्स की हम बात करते हैं। तो अगला जो है आर्टिकल 317, इसमें हम रिमूवल की बात करते हैं कि removal of members of UPSC. तो रिमूव कैसे किए जाएँगे, तो देखिए एक तो है कि भाई ये दिवालिया घोषित होगा, दिवालिया बैंक करप्ट हो जाएँगे, है ना, इंसॉल्वेंट कह देते हैं इसको इंग्लिश में, इंसॉल्वेंट। दूसरी चीज है कि ये विकृत चित्त के हो जाए, ठीक है, विकृत चित्त यानी अनसाउंड माइंड, अनसाउंड माइंड के हो जाए, ठीक। इसको आसान भाषा में याद करने के लिए हम ऐसे पागल दीवाना ऐसा याद कर सकते हैं। पागल यानी विकृत चित्त, जिसका माइंड ठीक से काम ना कर रहा हो, अनसाउंड माइंड, और दीवाना से दिवालिया आप याद रखें। हालाँकि ध्यान रहे कि ये दिवालिया और विकृत चित्त, ये घोषणा यदि कोर्ट करेगा तभी माना जाएगा कि ये दिवाले हु-, दिवालिया हुए हैं या फिर विकृत चित्त हुए हैं, ठीक है ना। इसके अलावा एक कंडीशन और है जो यहाँ पे यूनिक दिखाई देती है कि भाई आप सरकार से पैसा ले रहे हो और यूपीएससी और जो है उसके जो मेंबर्स हैं और चेयरमैन हैं और पूरी जो यूपीएससी का जो खर्चा है वो संचित निधि पर भारित होता है, कॉन्सोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया अनुच्छेद दो सौ छियासठ ए, तो इस संचित निधि पे भारित होता है। क्लियर है कि नहीं? तो इस संचित निधि पे बेसिकली चर्चा हो सकती है लेकिन मतदान नहीं हो सकता। तो ये संचित निधि से फिक्स एक सिक्योरिटी इनको दे दी गई है, यानी ये एक सिक्योर्ड संस्था आपको दिखाई देती है यहाँ पे, ठीक है ना। जैसे हम देखा था कि यूपीएस सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो होते हैं उनकी भी जो सैलरी है वो संचित निधि से आती है, तो in the same way UPSC की भी जो सैलरी है वो संचित निधि से ही आती है, सारे उसके खर्चे हैं वो यहीं से वहन होता है। तो यदि उस चेयरमैन के पद पर या मेंबर के पद पर कोई व्यक्ति इंसॉल्वेंट या अनसाउंड माइंड का है तो कैसे उसको आप बताइए कि कैसे उसको रखा जा सकता है। साथ ही साथ एक कंडीशन ये भी है कि भाई यदि आप दूसरी जगह से किसी प्रकार का कोई धन प्राप्त कर रहे हैं, यानी आप तो एक तो यूपीएससी के पोस्ट में हैं और दूसरी जगह से कहीं आप सैलरी कर रहे हैं, प्राप्त कर रहे हैं, जरूरी नहीं कि सरकार से, हो सकता है आप किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में या किसी कोचिंग में पढ़ा रहे हो, है ना, तो ऐसा एक यूपीएससी का मेंबर नहीं कर सकता है, उस आधार पर भी इसको बाहर निकाला जा सकता है, ठीक है। तो हमने किसकी बात कर ली, रिमूवल की बात कर ली, क्लियर है कि नहीं। चलिए अब हम देखते हैं 318 में पावर की बात करते हैं, ठीक है ना। तो पावर किसकी पावर कि भाई जो सर्विस कंडीशंस वगैरह हैं, है ना, जो सर्विस कंडीशंस वगैरह हैं, सेवा की जो शर्तें वगैरह हैं, वो इनके कार्यकाल के दौरान जो है वो कम नहीं की जा सकती, है ना। मान लीजिए सैलरी UPSC मेंबर की जो है मान लीजिए एक लाख रुपए की है महीने की, तो वो उसके कार्यकाल के दौरान कम नहीं की जा सकती। क्लियर है कि नहीं? तो सेवा हो गई, उसकी जो उनको जो भत्ते मिल रहे हैं, उनको जो जिस प्रकार की सुविधाएँ मिल रही हैं, वो सारी चीज़ों को, उन परिलब्धियों को कम नहीं किया जा सकता उनकी कार्यकाल के दौरान। तो ये आर्टिकल 318 में दिया हुआ है। इसलिए 319 में उनके ऊपर प्रतिबंध भी लगा हुआ है, प्रोहिबिशन भी लगा हुआ है, ठीक है। प्रोहिबिशन किस चीज़ का लगा हुआ है कि भाई यदि एक UPSC का मेंबर है, ठीक, तो ये UPSC का मेंबर UPSC का चेयरमैन बन सकता है, किसी स्टेट पीएससी का भी चेयरमैन बन सकता है। तो UPSC का मेंबर है वो UPSC का चेयरमैन बन सकता है, किसी स्टेट पीएससी का भी चेयरमैन बन सकता है। लेकिन मान लीजिए UPSC का कोई चेयरमैन है तो वो दोबारा चेयरमैन नहीं बन सकता, उसको प्रतिषेध है, भाई एक ही बार चेयरमैन बनेगा, दोबारा चेयरमैन नहीं बन सकता। साथ ही साथ वो कोई भी दूसरा ऑफिस ज्वाइन नहीं कर सकता है, ताकि एक इंडिपेंडेंस बनी रहे, एक जो है स्वतंत्रता बनी रहे। जिसमें एक केस आता है A R Kidwai case, A R Kidwai, A R जो किदवई थे ये UPSC के चेयरमैन रहे और इसके बाद इनको बिहार का गवर्नर बना दिया गया। तो बिहार का गवर्नर जब ये बने तो इनका केस गया कि भाई प्रतिषेध है, आर्टिकल हमने देखा है आर्टिकल 318 में, 319 में प्रतिषेध किया गया है। तो बोले देखिए ये प्रतिषेध जो किया गया है वो सरकारी नौकरियों के लिए किया गया है और राज्यपाल जो है वो कोई सरकारी नौकरी नहीं है, राज्यपाल एक संवैधानिक पद है। और जैसा वित्तीय आपातकाल में हम देखते हैं राष्ट्रपति की भी सैलरी जो है वो कम हो जाती है, सॉरी सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं उनकी सैलरी भी कम हो जाती है, लेकिन आप देखोगे राष्ट्रपति और राज्यपाल की सैलरी कम नहीं होती, ठीक है ना। तो ये संवैधानिक पद है, तो ये I R Kidwai जो है वो अपने पद पर बने रहेंगे, लेकिन यहाँ किसी दूसरे सरकारी पद को आप ज्वाइन नहीं कर सकते। चेयरमैन है तो दोबारा तो आ ही नहीं सकते, UPSC के चेयरमैन बन ही नहीं सकते। मेंबर हो तो या आप चेयरमैन बन सकते हो UPSC के या स्टेट पीएससी के, इसके अलावा कोई दूसरा पद धारण नहीं कर सकते। क्लियर है कि नहीं? तो हमने देख लिया। अब हम देखते हैं आर्टिकल 320 में क्या दिया हुआ है आपका। आर्टिकल 320 में, तो 320 में फंक्शंस के बारे में दिया हुआ है, फंक्शंस कि भाई फंक्शंस क्या क्या है। तो देखिए एक तो ऑल इंडिया सर्विसेज और central services. All India services में आपका आता है आईएएस, आईपीएस और इंडियन फॉरेस्ट सर्विस। हालांकि राज्यसभा जो है वो इतनी पावरफुल है कि यहाँ वो आर्टिकल 315 के तहत राज्यसभा पावरफुल है कि वो क्या कर सकती है, किसी भी सेंट्रल सर्विस को ऑल इंडिया सर्विस में डाल सकती है। इसके लिए सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा पावरफुल है, याद रखेंगे। तो यहाँ पे यदि हम देखें तो ऑल इंडिया सर्विस अभी तीन है, I S, I P S, I F O S, यानी इंडियन फॉरेस्ट सर्विस। लेकिन यदि राज्यसभा चाहे तो इसमें और कोई दूसरी सेंट्रल सर्विस, केंद्रीय सर्विसेज को भी डाल सकती है। तो सेंट्रल सर्विसेज के अंतर्गत आपका आ जाएगा इंडियन फॉरेन सर्विस, है ना, भारतीय विदेश सेवा, इंडियन रेवेन्यू सर्विस जो केजरीवाल थे, है ना, आईआरएस ऑफिसर, ठीक। इसके अलावा इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विस और इसके अलावा I Indian postal service, Indian railway account service, Indian railway traffic service, Indian railway postal service. तो ये बहुत सारी जो सेवाएँ हैं, ये सारी की सारी जो UPSC के अंतर्गत प्राप्त होती हैं, ये आपके सेंट्रल सर्विसेज में आती हैं। और ये आईएएस, आईपीएस है और आपका इंडियन फॉरेस्ट सर्विस है, ये आपका ऑल इंडिया सर्विसेज में आती है। तो ये जो दोनों की दोनों हैं, ये इनके क्लास वन की और क्लास टू की, तो क्लास वन और क्लास टू जो पोस्ट होती हैं वो भी ऑल इंडिया सर्विस और सिर्फ सेंट्रल सर्विस, ये दो सर्विसेज के अंडर ही फंक्शन है इसका। ये क्या करता है, रिक्रूटमेंट करता है। साथ ही साथ आपका यदि कोई दो स्टेट पीएससीज हैं या दो स्टेट्स हैं जो चाहते हैं कि ऐसी जॉइंट रिक्रूटमेंट किया जाए, वहाँ ये सुझाव दे सकता है, वहाँ ये एडवाइस दे सकता है, वहाँ जो पूरी कार्यप्रणाली है वो UPSC आपका निर्धारित कर सकता है। इतना पावरफुल एंटिटी UPSC को बनाया गया है, ठीक। आर्टिकल 321 में ये कहा गया है कि पार्लियामेंट कभी भी इसकी पावर को क्या कर सकती है, एक्सटेंड कर सकती है, बढ़ा सकती है, यानी UPSC की पावर को लगातार बढ़ाया जा सकता है। क्लियर है कि नहीं? तो UPSC की पावर को बढ़ाया जा सकता है और ज़्यादा इसको पावरफुल एंटिटी बनाया जा सकता है, ठीक। अब हम देखेंगे आर्टिकल 322 में और आर्टिकल 323 में। तो ये एक्सपेंसेस की बात करता है कि UPSC के जो एक्सपेंसेस हैं, जो खर्चे हैं, तो हमने अभी देखा था थोड़ी देर पहले यह किस पे भारित होते हैं, केंद्र की संचित निधि पर भारित होते हैं, कंसोलिडेटेड फंड पर भारित होते हैं, आर्टिकल दो सौ छियासठ ए। और इसके अंतर्गत इसको एक सिक्योरिटी प्राप्त है कि भाई ये सिक्योर्ड है इनके एक्सपेंसेस, क्योंकि ये एक संवैधानिक संस्था है और राज्य पूरे देश की सबसे बड़ी प्रशासनिक सेवा की ये रिक्रूटमेंट करती है, तो इसको सिक्योरिटी देने की भी आवश्यकता बिल्कुल हमको दिखाई पड़ती है यहाँ पे, ठीक। और जो 323 के अंतर्गत है, ये रिपोर्ट्स की बात करते हैं कि भाई जो रिपोर्ट्स हैं UPSC की वो कहाँ पेश की जाएंगी, पार्लियामेंट में पेश की जाएंगी। तो UPSC की रिपोर्ट्स जो है वो पार्लियामेंट में, संसद में पेश की जाती हैं कि हर साल देखा जाता है कि हिंदी मीडियम से कितना सिलेक्शन हो रहा है, इंग्लिश मीडियम से कितना सिलेक्शन हो रहा है। साथ ही साथ ये भी देखा जाता है कि भाई जो सी सेट जो लाया गया था, तो पहले जो सी सेट था वो उसके नंबर जुड़ते थे, बाद में आपका सी सेट क्या हो गया, क्वालिफाइंग हो गया, ठीक है कि नहीं। तो ये रिपोर्ट्स वगैरह देखी जाती हैं और साथ ही साथ UPSC के कार्यप्रणाली पर भी क्या होता है, गहन चिंतन होता है और ये जो रिपोर्ट्स प्रस्तुत होती हैं ये आपका पार्लियामेंट में प्रस्तुत होती हुई हमको दिखाई देती हैं। क्लियर है कि नहीं? तो आज हमने देखा आर्टिकल 315 से लेकर के आर्टिकल 323 तक कि कैसे UPSC जो है इन आर्टिकल्स के अंतर्गत उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, क्योंकि डायरेक्टली आपको आर्टिकल से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं यहाँ पर। तो हमने देखा 315 में पीएससी है यूनियन और स्टेट्स के लिए, ठीक है। 316 में हमने देखा कि ये अपॉइंटमेंट की बात करते हैं, टर्म की बात करते हैं कि राष्ट्रपति नियुक्त करता है और 6 साल या फिर पैंसठ वर्ष जो भी आपका पहले हो जाए। 317 में हमने देखा कि रिमूवल की बात करते हैं कि भाई दिवालिया हो गया या विकृत हो गया, है ना। इसके अलावा एक चीज़ और होती और होती है जो सिद्ध कदाचार जिसे कहते हैं, सिद्ध कदाचार, ठीक है। सिद्ध कदाचार के आधार पर भी क्या किया जा सकता है, रिमूव किया जा सकता है UPSC के मेंबर को, चेयरमैन को। यानी एक तो थोड़ा सा कठिन प्रोसीजर है इनको निकालने का। कहने का मतलब यह है कि इनकी सिक्योरिटी का ध्यान यहाँ भी रखा गया है। क्लियर है कि नहीं? Power to for service condition, तो सर्विस कंडीशंस जो होती हैं इनको मैंने बताया कि इनके कार्यकाल के दौरान कम नहीं किया जा सकता। क्लियर है कि नहीं? बढ़ाया जा सकता है, कम नहीं किया जा सकता। और 319 में सिक्योरिटी को बरकरार रखने के लिए, इनकी ट्रांसपेरेंसी को बरकरार रखने के लिए और दूसरी सर्विस में जाने से प्रोहिबिशन किया गया है। फिर हमने देखा 320 में इनके फंक्शंस क्या-क्या है, ठीक है, किन किन पदों पर ये क्या करते हैं, आपके नियुक्ति करते हैं, इनके फंक्शंस को, पावर को पार्लियामेंट क्या कर सकती है, एक्सपेंड भी कर सकती है। और साथ ही साथ 322 में इनके जो एक्सपेंसेस हैं उसको सिक्योरिटी देते हुए संचित निधि पर क्या किया गया है, भारित किया गया है कंसोलिडेटेड फंड पर। और 323 में जो रिपोर्ट्स हैं UPSC के वो पार्लियामेंट में पेश की जाती हैं। तो चलिए आप, हमने ये आर्टिकल सारे देखे और आने, आगे आने वाले हमारे जो लेक्चर्स हैं उसमें हम थोड़ी सी और बात करेंगे और फिर MP PSC के बारे में हम बात करेंगे। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए competitioncommunity के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCO।